So hello guys, welcome you all to your channel junior subject teacher. तो आज हम करने जा रहे हैं हाँ एक्सरसाइज 3.3 की नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। ओके, इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर 9 तक कर चुके हैं, तो अभी हम क्वेश्चन 10, 11, 12 करेंगे और एक्सरसाइज 3.3 कंप्लीट। ओके, तो देखो एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है कि express the following matrices as the sum of symmetric and skew symmetric matrix. बहुत आसान है, बिल्कुल आप ऐसे कर सकते हो। ओके, बहुत आसान है। तो देखो सबसे पहले समझते हैं। ओके, तो देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक्सप्रेस द फॉलोइंग मैट्रिसेस। देखो यहाँ पे मैट्रिसेस दिए हुए हैं, तो हमें इनको किस में एक्सप्रेस करना है कि sum of symmetric and skew symmetric, कि ये जो मैट्रिक्स है ये क्या है, sum of symmetric and skew symmetric, यानी कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का सम है, यानी कि क्या है add, symmetric plus skew symmetric का एडिशन। नहीं, ये सब matrix skew symmetric plus symmetric का एडिशन है, ये हमें एक्सप्रेस करना है। कर लेते हैं। सबसे पहले देखो पहले वाला को करते हैं। तो हमें क्या दिखाना है, मान लो जैसे कि मान लो ये हमारा मैट्रिक्स क्या है, ए वाला मैट्रिक्स है। ओके, ये हमारा ए वाला मैट्रिक्स है, क्या है कि three five one, three five one minus one है। तो हमें क्या एक्सप्रेस करना है कि ये जो ए वाला मैट्रिक्स है ये क्या है कि ये सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का addition. Okay, symmetric symmetric matrix और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का एडिशन, यही हमें एक्सप्रेस करना है। सिंपल है। ओके, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का एडिशन करना है। तो देखो ये मेरा एक क्या है, ये एक मेरा मैट्रिक्स दिया हुआ है, तो इस मैट्रिक्स का हमें सिमेट्रिक निकालना है और स्क्यू सिमेट्रिक निकालना है, हो जाएगा, है कि नहीं। तो निकाल लेते हैं। देखो सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स हम कैसे निकालते हैं। देखो जैसे कि मान लो ये जो मेरा मैट्रिक्स दिया हुआ है ये ए वाला मैट्रिक्स है, तो सबसे पहले हम इसका ट्रांसपोज निकाल लेंगे, ठीक है नहीं। इसका ट्रांसपोज कितना होगा, इसका ट्रांसपोज देखो पहले वाला रो को यहाँ पे कॉलम वन में लिख देंगे और ये जो रो टू को, ये रो टू जो है इसको कॉलम टू में लिख देंगे। तो ए का ट्रांसपोज भी आ चुका है। ओके, ए मिल गया, ए का ट्रांसपोज मिल गया। और सिमेट्रिक हम कैसे फाइंड करते हैं, सिमेट्रिक हमारा कैसे आता है, ए प्लस ए का ट्रांसपोज, ठीक है नहीं, ए प्लस ए का ट्रांसपोज सिमेट्रिक होता है, और skew symmetric A minus A का ट्रांसपोज, है कि नहीं। देखो इससे पहले वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 में ऑलरेडी इसके बारे में बता चुका हूँ, है कि नहीं। अगर ये जो ए वाला मैट्रिक्स ये ए ट्रांसपोज का सिमेट्रिक मैट्रिक्स हो रहा है, तो अगर इन दोनों को ऐड करूँ तो जो हमारा मैट्रिक्स बनेगा हमेशा वो सिमेट्रिक ही बनेगा। ओके, और अगर ए से ए को माइनस, ए को ए ट्रांसपोज को माइनस कर दूँ तो जो मेरा मैट्रिक्स बनेगा वो हमेशा स्क्यू सिमेट्रिक ही बनेगा।
ये हम हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ या एट में मैं आपको ऑलरेडी इसके बारे में बता चुका हूँ। ओके, तो देखो ये हमेशा ए प्लस ए का ट्रांसपोज सिमेट्रिक होता है, ए माइनस ए का ट्रांसपोज स्क्यू होता है। इसका मतलब हमें ए प्लस ए का ट्रांसपोज को और ए माइनस ए का ट्रांसपोज को ऐड करके इक्वल दिखाना है इसके साथ। ओके, ए वाले के साथ, इसी वाले मैट्रिक्स के साथ इक्वल दिखाना है, तो दिखा लेते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है, है कि नहीं। तो यहाँ पे कर लेते हैं। तो देखो सिमेट्रिक मैट्रिक्स, सिमेट्रिक मैट्रिक्स कैसे आता है, ए प्लस ए का ट्रांसपोज। तो देखो हमारे पास ए भी है और ए का ट्रांसपोज भी है, तो इन दोनों को पहले ऐड कर लेते हैं। ओके, ए प्लस ए का ट्रांसपोज को सबसे पहले हम ऐड कर लेते हैं। तो ए, ए और ए का ट्रांसपोज ऐड, ऐड करते हैं। तो three plus three six, five plus one six, one plus five six, minus one plus minus one, तो माइनस टू। तो ये किसका वैल्यू है, ये ए प्लस ए ट्रांसपोज यानी कि सिमेट्रिक वाला वैल्यू है। ओके, अभी हम प्लस स्क्यू सिमेट्रिक वाला वैल्यू निकाल लेते हैं। स्क्यू सिमेट्रिक, और स्क्यू सिमेट्रिक कैसे हम फाइंड करते हैं, ए से माइनस करते हैं ए ट्रांसपोज को, यानी कि इस ए से माइनस करेंगे ए ट्रांसपोज को। तो ए क्या है देखो ये है और ये ए ट्रांसपोज है, तो थ्री से माइनस थ्री तो जीरो। ओके, फिर फाइव से माइनस वन, फाइव से माइनस करेंगे वन तो फोर, फोर, फिर वन से माइनस करेंगे फाइव, वन से माइनस फाइव माइनस फोर, यहाँ पे माइनस फोर, फिर माइनस वन से माइनस माइनस वन, देखो माइनस वन से माइनस करेंगे माइनस वन, सेम नंबर से माइनस करेंगे सेम नंबर तो जीरो। तो ये रहा किसका matrix, A minus A transpose का मैट्रिक्स ये रहा। ओके, तो ये जो मैट्रिक्स है ये क्या है, सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स है, और ये जो वाला मैट्रिक्स है ये हमारा स्क्यू सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स है। हमें पता है, है कि नहीं, जब हम ए को ए, ए को ए ट्रांसपोज से ऐड करते हैं तो हमेशा सिमेट्रिक आता है, जब ए से हम ए ट्रांसपोज माइनस करते हैं तो हमेशा स्क्यू सिमेट्रिक आता है, हमें पता है, ठीक है नहीं। तो देखो अभी तो देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि इन दोनों का सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का एडिशन सम मेरा इसी वाला मैट्रिक्स के साथ इक्वल आना चाहिए, ये हमें एक्सप्रेस करना है क्वेश्चन में यही है। ओके, तो कर लेते हैं। देखो ये हमें इसके साथ इक्वल दिखाना है इसको, तो ये मैट्रिक्स क्या है, three five one minus one, है कि नहीं। तो इसको हमें इक्वल दिखाना है सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के साथ। देखते हैं इक्वल आता है कि नहीं, यानी कि इन दोनों को ऐड करके इतना आना चाहिए। तो six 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 minus two को ऐड करेंगे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स से, और स्क्यू सिमेट्रिक कितना है zero four minus four zero. ये इन दोनों का भी ऐड करो, देखो आंसर कितना आ रहा है। हाँ, six plus six, sorry six plus zero six होगा, सिक्स प्लस फोर टेन होगा, six plus minus four two होगा, minus two plus zero minus two होगा, ठीक है ना। माइनस टू से प्लस करेंगे जीरो तो माइनस टू ही होगा। और इधर आंसर क्या है, three five three five one minus one.
तो इक्वल आ रहे हैं या नहीं खुद बताओ। क्वेश्चन में हमें जैसे कहा था, जैसे करने के लिए कहा था, हम वैसे ही किए, ठीक है नहीं, हमें वैसे ही किए, लेकिन आंसर जो है वो इक्वल आ रहा है क्या? देखो क्वेश्चन में क्या कहा था कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का एडिशन करना है, सम करना है। तो ये रहा सिमेट्रिक और ये स्क्यू सिमेट्रिक, तो इन दोनों का हम क्या क्या एडिशन किए, ऐड किए, ठीक है नहीं। जब ऐड किए फिर भी हमारे जो मेन मैट्रिक्स है उसके साथ ये इक्वल आ ही नहीं रहा। तो अभी हम सॉल्व कैसे करें, देखो अब ध्यान से देखो, देखो इधर सिक्स है, इधर थ्री है, इधर टेन है, इधर फाइव है, इधर वन है, इधर टू है, इधर माइनस वन, इधर माइनस टू है, ठीक है नहीं। सेम टू सेम तो नहीं है, लेकिन देखो अगर मैं इस वाला मैट्रिक्स को अब अगर मैं हाफ कर दूँ, अगर इस वाला मैट्रिक्स को मैं हाफ कर दूँ, ओके, अगर इस वाला मैट्रिक्स को मैं हाफ कर दूँ तो ये इसके साथ इक्वल होगा कि नहीं? देखो सिक्स का हाफ कितना होगा, थ्री होगा, टेन का हाफ फाइव होगा, टू का हाफ वन होगा, माइनस टू का हाफ माइनस वन, यानी कि इक्वल आ रहे हैं, ठीक है नहीं। जब मैं इसको हाफ करूँ तो ये मेरा इक्वल आ जाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब यही है कि हम, हमें क्या करना पड़ेगा कि इसी वाले मैट्रिक्स को हमें हाफ करना पड़ेगा, यानी कि वन बाई टू करना पड़ेगा। ओके, समझ में आ रहा है ना? इसका मतलब अगर मैं इसी वाला मैट्रिक्स को डिवाइड में टू कर दूं, यानी कि इन सबको मैं डिवाइड में टू कर दूं, यानी कि हाफ कर दूं, तभी जाके ये मेरा इसके साथ इक्वल होगा, ठीक है नहीं, इक्वल होगा। देखो डिवाइड कर लेते हैं, six by two, ten by two, two by two और माइनस टू बाई टू, तो कितना होगा, सिक्स बाई टू थ्री होगा, ठीक है नहीं, सिक्स बाई टू थ्री होगा और टेन बाई टू फाइव होगा, टू बाई टू वन होगा और minus two by two minus one होगा, ठीक है नहीं। देखो अगर मैं इसको हाफ कर दूँ तो आंसर सही आएगा। तो देखो हमें इसका मतलब क्या है कि हमें इसे हाफ करना पड़ेगा इसी वाले मैट्रिक्स को, ओके, वरना ये सही नहीं होगा। तो इसका मतलब अगर देखो मैं यहाँ पे हाफ किया, ओके, मुझे देखो इस आखिर में मुझे हाफ करना पड़ा। अगर मैं पहले से ही हाफ करते, देखो अगर मैं पहले से ही ये सिमेट्री को हाफ कर दिया होता और स्क्यू सिमेट्री को हाफ कर दिया होता तो मेरा आंसर तो आखिर में डायरेक्ट करेक्ट टू करेक्ट आ जाता है कि नहीं, डायरेक्ट करेक्ट किया आ जाता, मुझे और कुछ हाफ करना पड़ता ही नहीं अगर मैं पहले से यहाँ से हाफ करते आ रहा होता। ओके, तो इसका मतलब अभी हम क्या करेंगे कि जो सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और जो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है इसको हम पहले से ही हाफ करेंगे, पहले से ही वन बाई टू करेंगे। इसका मतलब जो ए प्लस ए ट्रांसपोज है, ठीक है नहीं, ए प्लस ए ट्रांसपोज इसको हम पहले से ही हाफ करेंगे और जो ए माइनस ए ट्रांसपोज है इसको हम पहले से ही हाफ कर देंगे। तो अगर हाफ हाफ आ रहा होगा और उसको सॉल्व करेंगे तो आंसर हमारा डायरेक्ट सही आएगा, है कि नहीं। इसका मतलब अभी हम जो सिमेट्रिक करेंगे वो कैसे करेंगे, one by two A plus A transpose. A plus A transpose हमेशा सिमेट्रिक आएगा, उस सिमेट्रिक का हम हाफ करेंगे, सेम टू सेम। इसको सिमेट्रिक क्या होता है, ए माइनस ए ट्रांसपोज, तो उसका हम, इसका भी हम हाफ करेंगे, फिर जाके हमारा आंसर यहाँ पे सही आएगा। ओके, तो अभी हम हाफ करते हैं। ओके, देखो अगर अभी हम हाफ करेंगे तो ए प्लस ए ट्रांसपोज का हाफ यानी इसका इसका भी हाफ और ए माइनस ए ट्रांसपोज का आंसर कितना आ रहा था, इसका, इसका भी हाफ करना पड़ेगा। तो अभी हाफ कर दो, आंसर देखते हैं कितना आएगा। इसका हाफ करो तो सिक्स का हाफ कितना होगा, सिक्स का हाफ कितना होगा, थ्री होगा। फिर इस सिक्स का हाफ कितना होगा, थ्री होगा। सिक्स का हाफ थ्री और माइनस टू का माइनस वन हो गया। उसी तरह से जीरो का डिवाइड में टू यानी जीरो का हाफ कितना होगा, जीरो ही होगा। देन फोर का हाफ यानी फोर बाई टू कितना होगा, टू होगा। उसी तरह से माइनस फोर, माइनस फोर, या सॉरी यहाँ पे जो माइनस फोर है उसका अगर हाफ करेंगे तो क्या होगा, माइनस टू होगा और जीरो का हाफ तो जीरो ही होगा, ठीक है नहीं। देखो इसका हाफ इतना हो गया, इसका हाफ इतना हो गया। अभी देखो इन दोनों को सॉल्व करो, आंसर डायरेक्ट इक्वल ही आ जाएगा। ओके, अभी जो मैट्रिक्स आएगा ये बिल्कुल इक्वल हो जाएगा इसी वाले मैट्रिक्स के साथ। देखो अभी सॉल्व करो, ये ये क्या है, देखो मेरा सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स था, है कि नहीं, और ये क्या था, ये क्या था, ये मेरा स्क्यू सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स था। अभी सॉल्व करो इन दोनों को, देखो three plus three, sorry three plus zero, three plus zero three, three plus two five, three plus minus two one, minus one plus zero minus one, same to same है कि नहीं। Three five one minus one, three five one minus one, इसका मतलब समझ में आ रहा है ना। देखो अभी जाके ये जो आंसर है ये हमारा सेम टू सेम आ रहा है। ओके, अभी तो देखो यहाँ पे मैं क्या किया कि ये जो मैट्रिक्स थे इन मैट्रिक्स को मैंने क्या किया, हाफ किया, हाफ किया, तभी जाके ये जो मेरा ए है, ए था, है कि नहीं, ए है मेरा ए कौन सा था, देखो ये वाला जो ए था, है कि नहीं, ये जो ए है तभी जाके ये आ रहा है, ठीक है नहीं। देखो half A plus A transpose plus half A minus A transpose किया तभी जाके ए मेरा आंसर आ रहा है। ओके, ए ठीक है ना, ये ए वाला आंसर आ रहा है। तो इसका मतलब हम देखो हमें इसमें क्या करना है कि इसमें मतलब कौन सा सिमेट्रिक और कौन सा स्क्यू सिमेट्रिक का यूज करना है, ये वाला। ओके, तो हमें ए निकालने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा, half A plus half A plus A का ट्रांसपोज को प्लस करेंगे half A minus A minus A का ट्रांसपोज के साथ, ये हमें यूज करना पड़ेगा। ओके, इसी फॉर्मूला की मदद से सभी सभी क्वेश्चन को करेंगे। ओके, तो देखो फॉर्मूला कैसा आ रहा है समझ में आ रहा है ना। हाफ हम क्यों किए, हाफ क्यों किए, क्योंकि हमें हाफ करना पड़ा तभी जाके आंसर हमारा इक्वल आ रहा है। अगर हम direct A plus A transpose जब किए पहले, है कि नहीं, तो आंसर तो हम बड़ा आ रहा था, दो गुना आ रहा था, ठीक है नहीं, टू टाइम्स बिगर आ रहा था। जब उसको हम हाफ किए तभी जाके आंसर हमारा सही आ रहा है। ओके, तो देखो अभी हम सभी क्वेश्चन को हम सभी क्वेश्चन को पहले से ही हाफ हाफ करते रहेंगे। ओके, अभी जब हम नेक्स्ट इस जो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे उन सबको हम हाफ ही करेंगे। ओके, तो देखो इस पहले वाले का आंसर तो आंसर क्या है, तो कौन कौन मतलब कौन सा सिमेट्रिक और कौन सा स्क्यू सिमेट्रिक हम ऐड करेंगे, ये वाला सिमेट्रिक और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक। ओके, ये वाला सिमेट्रिक और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक जब ऐड करेंगे तभी जाके ये इक्वल होगा ए के साथ, यानी मेन मैट्रिक्स के साथ इक्वल होगा। ओके, अगर आप इसको प्रूव करना चाहोगे कि ये सिमेट्रिक है या नहीं तो प्रूव कर लेते हैं, इसको भी प्रूव कर लेते हैं। ओके, तो देखो हम अभी इसको प्रूव करेंगे कि ये सिमेट्रिक है या नहीं।
तो मान लो ये जो मेरा मैट्रिक्स है ये मेरा पी मैट्रिक्स है। ओके, 3 3 3 माइनस 1 ये पी मैट्रिक्स है। और तो देखो ये जो मैट्रिक्स है ये पी मैट्रिक्स है, तो ये मैट्रिक्स को मैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स कब कहूँगा, जब ये मैट्रिक्स उसका ट्रांसपोज के साथ इक्वल होगा। तो अगर ये पी है तो पी ट्रांसपोज के साथ ये इक्वल होना चाहिए, तभी जाके मैं इसको सिमेट्रिक कहूँगा, ठीक है नहीं। तो इसका ट्रांसपोज निकाल लेते हैं, 3 3, तो यहाँ पे 3 3 आ जाएगा, 3 माइनस 1 3 माइनस 1। अभी देखो ये पी का वैल्यू मिल गया, पी ट्रांसपोज का वैल्यू मिल गया, तो पी और पी ट्रांसपोज इक्वल है या नहीं, देखो बिल्कुल इक्वल है, है कि नहीं। इसका मतलब पी इक्वल हो रहा है पी ट्रांसपोज के साथ, इसका मतलब ये वाला मैट्रिक्स मेरा सिमेट्रिक है। ओके, ये वाला सिमेट्रिक है। और अगर ये आप प्रूव करना चाहोगे कि ये स्क्यू सिमेट्रिक है या नहीं, इसको भी प्रूव कर लेते हैं। ओके, तो मान लो ये जो मेरा मैट्रिक्स है ये क्यू वाला मैट्रिक्स है। ओके, ये मेरा क्यू वाला मैट्रिक्स है, 0 2 माइनस 2 0 0 2 माइनस 2 0। तो हम स्क्यू सिमेट्रिक कैसे प्रूव कर, प्रूव करते हैं कि उसका ट्रांसपोज निकालो पहले, तो 0 2 0 2 माइनस 2 0, यहाँ पे माइनस 2 0 कॉलम में लिख दिया। ओके, रो वाला को कॉलम में चेंज कर दिया। तो स्क्यू सिमेट्रिक होता क्या है, जब क्यू ट्रांसपोज इक्वल होगा माइनस क्यू के साथ, ठीक नहीं। तो माइनस क्यू का भी वैल्यू यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो इस क्यू के अंदर सर ए, क्या करना पड़ेगा, सिर्फ माइनस को मल्टीप्लाई करो, तो minus into zero zero, minus into two minus two, minus into minus, देखो इस minus into minus two plus two हो जाएगा, माइनस इंटू जीरो जीरो। तो क्यू ट्रांसपोज इक्वल होना चाहिए माइनस क्यू के साथ, तो इक्वल आ रहे हैं या नहीं, देखो Q transpose zero minus two zero minus two two zero two zero, यानी कि क्यू ट्रांसपोज और माइनस क्यू इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब ये जो मेरा मैट्रिक्स है ये मेरा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ओके, इसका मतलब अभी जो हम एडिशन किए ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स को और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स को एडिशन किए, तभी हमारा जो आंसर भी आ रहा है वो इक्वल आ रहा है। ओके, तो ये देखो ये एक्सप्रेस कर दिया। अभी हम सेकंड वाला पार्ट करते हैं, तो अभी हम उसका नेक्स्ट वाला पार्ट्स करते हैं। अभी हम सेकंड वाला पार्ट करते हैं। ओके, तो पहले वाला पार्ट से हमें क्या पता चला कि इन जो मैट्रिक्स को इनको हम सॉल्व कैसे करना है, कैसे इनको सिमेट्रिक प्लस स्क्यू सिमेट्रिक दिखाना है कि सिमेट्रिक का हाफ और स्क्यू सिमेट्रिक का हाफ को हमें सम करना है या फिर प्लस करना है, वो इक्वल हो जाएगा मेन वाला मैट्रिक्स के साथ, है कि नहीं। वैसे ही हुआ पार्ट, पार्ट वन में। तो अभी हम part two, part three, part four को वैसे सेम टू सेम करेंगे इसी वाला फॉर्मूला से। आप इसको फॉर्मूला कह सकते हो, है कि नहीं। मतलब जो मेरा जो मेन वाला मैट्रिक्स होगा वो इक्वल होगा सिमेट्रिक मैट्रिक्स का हाफ और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का हाफ, ठीक है। हाफ हाफ करेंगे तभी आंसर सही आएगा। ओके, तो करते हैं। तो देखो अभी हम पहले जो देखो पहले वाला क्या, अभी हम दूसरे वाला करते हैं। इसमें ए क्या है, देखो ये ए है। ओके, ये अगर ए है तो सबसे पहले हम ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। ओके, सबसे पहले हम ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं, इधर निकाल लेते हैं ए का ट्रांसपोज।
ओके, तो देखो ए क्या है, देखो सिक्स माइनस टू टू, तो इस पहले वाला रो को हम किसमें इंटरचेंज करेंगे, पहले वाला रो इधर पहले वाला कॉलम बन जाएगा, और ये जब रो टू है इसको हम कॉलम टू में इंटरचेंज कर देंगे। ओके, और ये जो रो थ्री है इसको हम कॉलम थ्री में इंटरचेंज कर देंगे। तो हो गया, देखो ए और ए का ट्रांसपोज मिल गया। अभी हमें इसी के मदद से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो ए इक्वल टू मेरा कितना होगा, तो ए क्या है देखो ये है, तो ये इक्वल टू कितना होगा, six minus two two minus two three minus one two minus one three, ये मेरा ए है, है कि नहीं। A equal to one by two और ये ए प्लस ए का ट्रांसपोज और plus one by two A minus A का ट्रांसपोज। ओके, तो सबसे पहले हम ए प्लस ए का ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। ए प्लस ए का ट्रांसपोज यानी ए को हम ऐड करेंगे ए का ट्रांसपोज के साथ, तभी जाके ये जो यहाँ पे जो मैट्रिक्स आएगा ये मेरा सिमेट्रिक मैट्रिक्स आएगा, ठीक है ना। सिमेट्रिक मैट्रिक्स का फॉर्मूला यही है, ए, ए को उसके ट्रांसपोज के साथ ऐड कर दो सिमेट्रिक मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है नहीं। और एक ए से आप माइनस कर दो ए का ट्रांसपोज को तो स्क्यू सिमेट्रिक आ जाएगा, ठीक है नहीं। तो कर लेते हैं। तो देखो हम्म, ये ए प्लस ए का ट्रांसपोज है, तो एक और, और एक ट्रांसपोज को ऐड करते हैं, तो सिक्स को प्लस करेंगे सिक्स के साथ, देखो सिक्स को ऐड करेंगे सिक्स के साथ तो ट्वेल्व होगा, फिर माइनस टू को ऐड करेंगे माइनस टू तो माइनस फोर होगा, टू को ऐड करेंगे टू के साथ फोर होगा, माइनस टू को ऐड करेंगे माइनस टू के साथ माइनस फोर होगा, थ्री प्लस थ्री सिक्स होगा, minus one plus minus one minus two होगा, two plus two four, minus one plus minus one minus two, three plus three six हो गया। तो देखो ए प्लस ए का ट्रांसपोज मिल गया। ओके, अभी ए माइनस ए का ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। ए माइनस ए का ट्रांसपोज कैसे निकालेंगे, इस, इसी वाले मैट्रिक्स को माइनस कर देंगे इसके ट्रांसपोज के साथ, तो six minus six zero, minus two से माइनस करेंगे माइनस टू तो जीरो, टू से माइनस करेंगे टू तो जीरो, माइनस टू से माइनस करेंगे माइनस टू तो जीरो, थ्री से माइनस करेंगे थ्री जीरो, माइनस वन से माइनस करेंगे माइनस वन जीरो, टू से माइनस करेंगे टू जीरो, माइनस वन से माइनस करेंगे जीरो, देखो माइनस वन से माइनस करेंगे माइनस वन जीरो, थ्री से माइनस करेंगे थ्री तो जीरो। ओके, देखो ये हम क्या किए, ए को माइनस की ए ट्रांसपोज, देखो सेम एलिमेंट से सेम एलिमेंट्स को माइनस किया तो सब में जीरो आएगा, आ गया। अब इसको सोल्व करो, देखो वन बाई टू, तो देखो ये जो हमारा मैट्रिक्स आ रहा है, है कि नहीं, ये जो हमारा मैट्रिक्स आ रहा है इसका अभी हमें क्या करना है, वन बाई टू करना है। ओके, तो वन बाई टू करते हैं, ट्वेल्व का, तो ट्वेल्व का हाफ कितना होगा, सिक्स होगा, ट्वेल्व का हाफ सिक्स होगा, माइनस फोर का हाफ माइनस टू होगा, फोर का हाफ टू होगा, माइनस फोर का माइनस टू, सिक्स का हाफ थ्री होगा, माइनस टू का हाफ वन होगा, माइनस वन होगा, है कि नहीं, फोर का हाफ टू, माइनस टू का वन, सिक्स का हाफ थ्री होगा, हाफ कर दिए। तो अभी इसी वाले मैट्रिक्स को भी हाफ कर दो, हाफ करने से क्या होगा, जीरो ही होगा, ठीक नहीं, जीरो जीरो ही होगा।
तो ये हो गया। अभी देखो इन दोनों को सॉल्व करो, इतना आ रहा है कि नहीं चेक करो। तो इधर क्या है देखो six minus two two minus two three minus one two minus one three, इसके साथ ये इक्वल आ रहा है या नहीं चेक करो। देखो सिक्स को देखो अभी इन सबको जीरो में देखो इन सबको अभी मैं इस मैट्रिक्स से क्या करूँगा, प्लस कर दूंगा। तो देखो आंसर सही आ रहा है या नहीं, तो ऐड करो। देखो ऐड करने के बाद आंसर कितना आएगा, six minus two two minus two three minus one two minus one three, ये आएगा, ठीक है नहीं, जीरो जीरो से ऐड करने के बाद। तो अभी ये जो मैट्रिक्स है और ये मैट्रिक्स इक्वल है या नहीं चेक करो। देखो six minus two two six minus two two minus two three minus one minus two three minus one two minus one three two minus one three, यानी कि इक्वल है। इसका मतलब हम कौन कौन से सिमेट्रिक और कौन कौन से स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड किए, ये वाला सिमेट्रिक को और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड किए। ओके, तो आंसर में आप क्या लिख दोगे, कौन कौन सा सिमेट्रिक प्लस कौन कौन सा स्क्यू सिमेट्रिक ऐड करने से हमारा ये वाला मैट्रिक्स बनेगा या ना, ए, मतलब ये वाला सिमेट्रिक और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक। ओके, तो अगर प्रूव करना चाहोगे कि ये सिमेट्रिक है या नहीं तो ये भी प्रूव कर लो। ओके, साइड में प्रूव कर लो। अगर ये मेरा जो मैट्रिक्स होगा, अगर ये मेरा पी वाला मैट्रिक्स है, ओके, अगर ये मेरा पी वाला मैट्रिक्स है तो इसको मैं कैसे कह सकता हूँ कि ये जो है ये मेरा सिमेट्रिक है। ओके, ये जो है ये सिमेट्रिक है, मैं कैसे कह सकता हूँ, अगर पी इक्वल होगा उसका ट्रांसपोज के साथ, ठीक है नहीं। अगर ये जो मैट्रिक्स है इसका ट्रांसपोज के साथ इक्वल होगा तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो है सिमेट्रिक है। तो इसका ट्रांसपोज भी निकाल लेते हैं, प्रूव कर लेते हैं ये भी। तो six minus two two six minus two two, इसको हम इधर कॉलम में लिख देंगे, ये रो टू को इधर कॉलम टू में लिख देंगे। तो minus two three minus one minus two three minus one, फिर two minus one three two minus one three. तो देखो पी आ गया और देखो पी तो हमारे पास है और पी का ट्रांसपोज भी आया। तो अभी पी और पी ट्रांसपोज इक्वल है या नहीं चेक करो। तो चेक करो, देखो six minus two two six minus two two minus two three minus one minus two three minus one two minus one three two minus one three, यानी कि पी और पी ट्रांसपोज इक्वल है। इसका मतलब ये वाला मैट्रिक्स मेरा क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स से कन्फर्म हो गया। तो ये वाला मैट्रिक्स सिमेट्रिक है। ओके, और अगर चेक करना चाहोगे कि ये स्क्यू सिमेट्रिक है या नहीं, स्क्यू सिमेट्रिक है या नहीं, तो ये भी चेक कर लो। स्क्यू सिमेट्रिक देखो इन सब में जीरो होगा, तो इसका जो स्क्यू, स्क्यू वाला सिमेट्रिक होगा वो भी तो जीरो ही आएगा, कुछ उसमें फर्क पड़ेगा क्या, नहीं, ठीक है नहीं। तो इस सिमेट्रिक देखो ये जो हमारा मैट्रिक्स है इसका जब अब देखो अगर मैं मान लो इसको क्यू मान ले रहा हूँ, ओके, ये हमारा क्यू है, तो क्यू का जो ट्रांसपोज निकालोगे वो भी तो सब में जीरो आएगा, ठीक नहीं। फिर उस देखो ये क्यू है तो क्यू का जो, जो ट्रांसपोज होगा, क्यू का जो ट्रांसपोज होगा उसमें भी तो सब में जीरो ही होगा, ठीक है, सब में जीरो ही होगा। फिर क्यू ट्रांसपोज मेरा माइनस क्यू के साथ इक्वल होगा तभी जाके मैं कह सकता हूँ कि ये मेरा स्क्यू सिमेट्रिक है। तो माइनस क्यू यानी इन सब में माइनस को मल्टीप्लाई करो तभी तो तभी भी ये जीरो ही होगा, ठीक नहीं, तभी भी ये जीरो ही होगा।
इसका मतलब क्यू ट्रांसपोज और माइनस क्यू भी इक्वल होंगे यहाँ पे। इसका मतलब ये मेरा स्क्यू सिमेट्रिक है और ये मेरा सिमेट्रिक है, तो ये सिमेट्रिक और ये स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड करने से मेरा फाइनल वाला आंसर आ रहा है, यानी कि मेरा मेन वाला आंसर आ रहा है, ये वाला आंसर आ रहा है। तो ये सिमेट्रिक प्लस ये स्क्यू, ये स्क्यू सिमेट्रिक, ये आंसर खत्म। थर्ड पार्ट में क्या है कि ये वाला मैट्रिक्स है कि नहीं, तो हमें क्या शो करना है कि ये वाला मैट्रिक्स इक्वल होगा किसके साथ, हाफ हाफ क्या सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स प्लस हाफ स्क्यू वाला मैट्रिक्स। ओके, तो देखते हैं, देखो ए क्या है, देखो three three minus one minus two minus two one minus four minus five two, है कि नहीं, minus four minus five two, ये हमारा ए है। तो इस ए को मुझे क्या दिखाना है कि ये इक्वल है किसके साथ, हाफ ए प्लस ए का transpose plus half A minus A का ट्रांसपोज के साथ। तो देखो ए तो मेरे पास है, तो इस ए का सबसे पहले हम ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। ओके, ये ए तो मेरे पास है, ये ए है, तो ए का ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। तो थ्री थ्री माइनस वन को इधर थ्री थ्री माइनस वन ऐसे लिख देंगे, minus two minus two minus one minus two minus two one minus four minus five two minus four minus five two हो गया, इसका ट्रांसपोज आ गया। अभी ए और ए का ट्रांसपोज ऐड करते हैं और यहाँ पे यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है ना, ए प्लस ए का ट्रांसपोज। तो इसका अगर ऐड करेंगे तो थ्री को प्लस करेंगे इसके साथ, three plus three six, three plus minus two one, minus one plus minus four minus five minus two plus three one minus two plus minus two minus four होगा, one plus minus five minus four, फिर minus four plus minus one minus five minus five plus one minus four होगा, फिर टू प्लस टू फोर होगा। तो ए देखो ए और ए ट्रांसपोज ऐड किए तो इतना आ गया। ओके, तो अभी A minus A A transpose करते हैं, ए से माइनस करेंगे ए ट्रांसपोज तो कितना आएगा देखो, थ्री से माइनस थ्री जीरो, थ्री से माइनस करेंगे माइनस टू तो माइनस माइनस प्लस यानी कि three plus two five, minus one से माइनस करेंगे माइनस फोर तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो minus one plus four three हो जाएगा, माइनस टू से माइनस करेंगे थ्री तो माइनस फाइव, माइनस टू से माइनस करेंगे माइनस टू तो ये माइनस टू देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और minus two plus two zero हो जीरो हो जाएगा। ओके, वन माइनस से माइनस करेंगे माइनस फाइव, वन से माइनस करेंगे माइनस फाइव तो माइनस माइनस प्लस तो one plus five six, minus four से माइनस करेंगे माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस और ये माइनस फोर तो यहाँ पर माइनस थ्री हो जाएगा। फिर माइनस फाइव से माइनस करेंगे वन तो माइनस सिक्स, टू से माइनस करेंगे टू तो जीरो, तो ये रहा ए माइनस ए का ट्रांसपोज। ओके, तो हमें क्या दिखाना है कि हाफ सिमेट्रिक का और ये हाफ स्क्यू सिमेट्रिक का। देखो इस सिमेट्रिक का जब हाफ करते हैं तभी जो मेरा आंसर आएगा वो तो सिमेट्रिक ही होगा, है कि नहीं। देखो इस एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स में आप किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करो या फिर डिवाइड करो, कुछ भी करो, जो नंबर आएगा वो सिमेट्रिक ही होगा, है कि नहीं। इस सिमेट्रिक को हम मैं जब हाफ करूँगा फिर भी मेरा जो आएगा यहाँ पे जो मैट्रिक्स आएगा वो क्या होगा, वो मतलब क्या, वो एक सिमेट्रिक ही होगा, ठीक है नहीं। और ये स्क्यू सिमेट्रिक है, इसको मैं जब हाफ करूँगा और यहाँ पे जो मैट्रिक्स आएगा वो जो मैट्रिक्स होगा वो भी एक स्क्यू सिमेट्रिक होगा, ठीक है नहीं। हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं पार्ट वन पार्ट टू में, है कि नहीं, ठीक है नहीं। मेरा जो मैट्रिक्स आता है इसको सॉल्व करने के बाद, हाफ करने के बाद वो जो मैट्रिक्स होता है वो भी सिमेट्रिक होता है और यहाँ पे वो भी स्क्यू सिमेट्रिक होता है, ये हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं पार्ट वन और पार्ट टू में। तो हम इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो इसका अभी हाफ करेंगे, ओके। तो six by two, six by two कितना होगा, थ्री होगा। वन बाई टू कितना होगा, वन बाई टू होगा, और ये minus five by two, okay. फिर वन बाई टू होगा और ये minus four by two minus two होता है, minus four by two minus two होता है, और ये माइनस फाइव बाई टू और ये minus four by two minus two और ये फोर बाई टू टू होगा, ओके। इसको हम ऐड करेंगे इसके साथ, तो देखो वन बाई टू को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो होगा, फिर फाइव बाई टू, फिर थ्री बाई टू, फिर माइनस फाइव बाई टू, फिर जीरो बाई टू, फिर सिक्स बाई टू कितना होगा, थ्री होगा, तो डायरेक्ट लिख लेते हैं। फिर ये माइनस थ्री बाई टू और minus six by two minus three और जीरो बाई टू जीरो ही होता है। अभी इन दोनों को देखो, इन दोनों को अभी सम कर दो, आंसर इतना आएगा, ओके। तो कर लेते हैं इसका एडिशन। इधर क्या है देखो, three three minus one minus two minus two one minus four minus five two, okay. ये ये क्या है, ये ए है, ओके, ये ए है और ये सब क्या है, हाफ ए प्लस ए का ट्रांसपोज इतना है और plus half A minus A का ट्रांसपोज इतना है। अभी इनको सॉल्व कर रहे हैं तो देखते हैं, अभी इन दोनों को ऐड कर दो तो थ्री प्लस जीरो कितना होगा, थ्री होगा। फिर one by two plus five by two, देखो वन बाई टू में प्लस करेंगे फाइव बाई टू, तो one by two plus five by two, इनमें कॉमन क्या है देखो टू कॉमन है, ओके, कॉमन है क्या टू, और वन प्लस फाइव कितना है six, six by two, okay. फिर minus five by two plus three by two, common क्या है टू, तो कॉमन टू ले लेते हैं। फिर minus five plus three, minus five plus three क्या होता है माइनस टू होता है, ठीक है ना। फिर one by two plus minus five by two, तो कॉमन क्या होगा टू, फिर one plus minus five, one में प्लस करेंगे माइनस फाइव तो माइनस फोर होगा, ठीक है ना। फिर minus two plus zero by two यानी जीरो, माइनस टू में जीरो प्लस करेंगे तो माइनस टू ही होगा। फिर minus two plus three one होगा। फिर माइनस फाइव बाई टू से प्लस करेंगे माइनस थ्री बाई टू तो कितना होगा तो देखो अभी हम माइनस फाइव बाई टू को प्लस करेंगे माइनस थ्री बाई टू, तो इनके नीचे कॉमन है क्या, टू है तो कॉमन टू ले लेते हैं। तो minus five plus minus three minus eight होगा, फिर minus two plus minus three, minus two plus minus three minus five होगा, और ये टू प्लस जीरो टू होगा। अभी इसको सॉल्व करो, देखो ये आंसर बिल्कुल इसी के साथ सेम टू सेम आएगा। तो सॉल्व कर लेते हैं। तो ये थ्री है और six by two three minus two by, देखो माइनस टू बाई टू तो माइनस वन, फिर टू वन टू, टू टू जा फोर माइनस टू, ये माइनस टू और ये वन, और इधर देखो माइनस एट बाई टू कितना होगा, माइनस फोर, ये फाइव और ये क्या है टू है। अभी देखो इसको और इसको चेक करो सेम है कि नहीं, माइनस फोर माइनस फाइव तो माइनस फोर माइनस फाइव टू, ये क्या है minus five, okay minus four minus five two, minus four minus five two, minus two minus two one, minus two minus two one, three three minus one, three three minus one, यानी कि ये हमारा ए के साथ इक्वल हो रहा है ये वाला मैट्रिक्स, ठीक है ना। ये वाला मैट्रिक्स क्या है, ये जो वाला मैट्रिक्स है ये, ये इसी वाला सिमेट्रिक का, ये वाला सिमेट्रिक मैट्रिक्स और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का एडिशन है, यानी कि सम में हमें यही एक्सप्रेस करना है, ठीक है ना, sum of symmetric and skew symmetric, यानी कि इस सिमेट्रिक और इस स्क्यू सिमेट्रिक का सम दिखाना है। तो आंसर क्या है, कौन कौन से सिमेट्रिक और कौन कौन से स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड करने से मेरा ये वाला मैट्रिक्स आएंगे ना, इसी वाला सिमेट्रिक और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक, यानी ये प्लस ये आंसर कंप्लीट। ओके, तो देखते हैं फोर्थ वाला पार्ट में क्या है, ए क्या है, देखो इसमें ए क्या है one five one five minus one two, है कि नहीं। तो ए को हमें किसके साथ इक्वल करना है, ये, ठीक है नहीं, सिमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू सिमेट्रिक का सम के साथ हमें इक्वल करना है। तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स हम कैसे निकालते हैं, इसका हाफ करके, है कि नहीं, हाफ, और ये फॉर्मूला है हमारे पास ए प्लस ए का ट्रांसपोज, यानी ए प्लस ए का ट्रांसपोज हम, तो हम देखो हम क्या करेंगे, कैसे निकालते हैं हमें हाफ ए प्लस ए का ट्रांसपोज। ये जो फॉर्मूला है ये किसका फॉर्मूला है, सिमेट्रिक का। और एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स में हम कुछ भी मल्टीप्लाई कर दें, जो हमारा आंसर आएगा, आंसर वाला मैट्रिक्स आएगा, वो भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही होगा। ओके, इसीलिए इस जो सिमेट्रिक मैट्रिक्स में अगर मैं इस वन बाई टू को भी मल्टीप्लाई करूँ तब भी मेरा सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही आएगा। ओके, इसीलिए मैं वन बाई टू का मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ तब भी आंसर मेरा सिमेट्रिक ही आएगा। तो यहाँ पे ए प्लस ए का ट्रांसपोज निकालेंगे और ये वन बाई टू इधर ए माइनस ए का ट्रांसपोज निकालेंगे। तो देखो ए पता है तो ए का ट्रांसपोज सबसे पहले निकाल लेते हैं। ए का ट्रांसपोज कितना होगा, देखो वन फाइव, इधर वन फाइव ऐसे लिख देंगे, minus one by two minus one by two ऐसे लिख देंगे। तो अभी ए और ए ट्रांसपोज का ऐड करते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे, ऐड करेंगे तो one plus one two, five plus minus one Four minus one plus five four two plus two four, ये हो गया। अभी माइनस करते हैं, ए से माइनस करेंगे ए ट्रांसपोज, तो वन से वन माइनस जीरो, फाइव से माइनस करेंगे माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस यानी फाइव प्लस सिक्स हो जाएगा। फिर माइनस वन से माइनस करेंगे माइनस फाइव तो माइनस सिक्स होगा, एंड टू से माइनस करेंगे टू तो जीरो होगा। अब इन दोनों सॉल्व करो, आंसर खत्म। तो इसका हाफ कितना होगा देखो, टू का हाफ कितना होगा वन होगा, फोर का हाफ कितना होगा टू होगा, फोर का हाफ टू टू। तो, तो ये जो हमारा मैट्रिक्स है, ये, ये कौन सा मैट्रिक्स है, ये हमारा सिमेट्रिक वाला मैट्रिक्स है। तो ये मेरा इस सिमेट्रिक को मैं ऐड करूँगा, कौन सा स्क्यू सिमेट्रिक से, इसका हाफ कितना, जीरो का हाफ जीरो, सिक्स का हाफ थ्री, माइनस सिक्स का हाफ माइनस थ्री, जीरो का हाफ जीरो। तो ये रहा। तो इसी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स से मैं तो अभी देखो, अभी इन दोनों को ऐड करो, ये किसके साथ इक्वल होगा, ए के साथ इक्वल होगा। ओके, ये जो हमारा ए वाला मैट्रिक्स है कि नहीं, इसके साथ ये इक्वल होगा। तो हमें यही तो शो करना है कि ये जो हमारा मैट्रिक्स है ये क्या है कि ये सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का सम है, ठीक है ना। ये वाला मैट्रिक्स यानी ये जो मेन वाला मैट्रिक्स मेरा सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का ऐड है। तो, तो, तो देखो अभी हम ऐड करते हैं, वन प्लस जीरो कितना होगा, वन होगा, टू प्लस थ्री फाइव होगा, two plus minus three minus one होगा, टू प्लस जीरो टू होगा, यानी कि one five minus one two, one five minus one two, ये मेन वाला मैट्रिक्स साथ इक्वल हो रहा है। तो आंसर खत्म। तो देखो इसका आंसर क्या है, कौन कौन सा सिमेट्रिक और कौन कौन सा स्क्यू सिमेट्रिक ऐड करेंगे, ये वाला सिमेट्रिक और ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक ऐड करेंगे तभी ये आएगा। आंसर खत्म। अभी हम क्वेश्चन नंबर इलेवन करते हैं।